Hi everybody, welcome to my channel. My name is Pragati Mishra और यहाँ पर हम लोग करने जा रहे हैं CTET के सभी प्रीवियस ईयर पेपर्स का सोल्यूशन विद Explanation. तो 2011 से अभी तक के जितने भी एग्जाम्स हुए हैं वो सभी हम लोग यहाँ पर करेंगे। और आज हम लोग EVS का पहला क्वेश्चन पेपर करने वाले हैं। क्लास फर्स्ट है ये, आपको Explanation के साथ मिलेगी और इससे बाहर कोई भी क्वेश्चन आपका पेपर में नहीं आएगा। CTET, MPTET, REET, KVS, super TET, DSSSB, NVS या फिर कोई भी आपका स्टेट लेवल TET हो, कोई भी टीचिंग एग्जाम हो, सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज रहेगी। हर एक जो आपका पेपर वन है, पेपर टू है, हर एक सब्जेक्ट के लिए आपको यहाँ पर जो है सारे क्वेश्चन पेपर्स आपको यहाँ पर सॉल्व करा जाएंगे। तो अगर अभी तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe the channel and press the bell icon to stay updated. ये मेरा कुछ सोशल मीडिया हैंडल्स आपके सामने दिए हुए हैं, Instagram account and Telegram account. Telegram पर एक ग्रुप बना हुआ है, यहाँ पर प्रगति पथ 247 लिखकर आप सर्च कर सकते हो। प्रगति पथ क्विज भी आप सर्च कर सकते हैं। Please like, share and subscribe the channel and press the bell icon to stay updated. First question देखते हैं, पहले डायरेक्शंस देखते हैं क्या है। Answer the following questions by selecting the correct और मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शंस। तो ये कुछ डायरेक्शंस दिए हैं, निर्देश दिया है कि या तो करेक्ट ऑप्शन या फिर मोस्ट अप्रोप्रिएट, सबसे उपयुक्त जो ऑप्शन है वो छांट कर आपको यहाँ पर करना है। ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। It has been observed that the process of digestion is faster inside the stomach than outside because. Hindi में देख लेते हैं क्वेश्चन को। मेरे सारे जो भी मैं पेपर आपको कराऊंगी कभी भी आगे, सारे के सारे आपको BILINGUAL मिलेंगे, BILINGUAL फॉर्म में। ठीक है, तो ये भी एक प्लस पॉइंट है और विद पिक्चर्स और आपको अच्छा खासा Explanation भी मिलेगा। हिंदी में देखते हैं क्वेश्चन क्या है। यह देखा गया है कि पाचन क्रिया बाहर की अपेक्षा आमाशय के अंदर अधिक तेजी से होती है क्योंकि, चार ऑप्शंस दिए हैं। पहला ऑप्शन है the digestive juices inside the stomach are acidic while outside they are alkaline. पाचक रस आमाशय के अंदर अम्लीय होते हैं जबकि वे बाहर क्षारीय होते हैं। Second option, the amount of digestive juices produced in the stomach in the presence of food is much more. Hindi में देखते हैं, आमाशय के अंदर भोजन की उपस्थिति में पाचक रस का उत्पादन बहुत ज्यादा होता है। Third option, the digestive juices when kept outside the stomach become inactive. Hindi में पाचक रस जब आमाशय के बाहर रखते हैं तो निष्क्रिय हो जाते हैं।
Fourth, the food is churned in the stomach thereby increasing the surface area for quicker enzyme action. आमाशय के अंदर भोजन का मंथन होता रहता है जिससे उनकी सतह का क्षेत्रफल बढ़ जाता है और एंजाइमों की क्रिया तेज हो जाती है। सही जवाब यहाँ पर क्या होगा? First option, the food is churned in the stomach thereby increasing the surface area for quicker enzyme action. आमाशय के अंदर भोजन का मंथन होता रहता है जिससे उनकी सतह का क्षेत्रफल बढ़ जाता है और एंजाइमों की क्रिया तेज हो जाती है। देखिए क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते आप आंसर कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं, ठीक है। आपको जैसे ही आंसर समझ में आए, फर्स्ट ऑप्शन सेकंड ऑप्शन, तुरंत के तुरंत आप यहाँ पर कमेंट बॉक्स में आंसर देना स्टार्ट कर दिया करिए, ठीक है। इससे टाइम भी कम लगेगा, क्वेश्चन पेपर भी जल्दी से कंप्लीट हो जाएगा पूरा। और ये देखिए पिक्चर आपके सामने बनी हुई है पूरे के पूरे डाइजेस्टिव सिस्टम की, क्या-क्या चीजें यहाँ पर दे रखी हैं आप देख सकते हैं। पूरा तो डीपली अगर आप समझना चाहते हैं तो आप डाइजेस्टिव सिस्टम का टॉपिक सर्च करें कहीं पर बुक में या फिर वेबसाइट पर किसी भी, तो आपको वो आराम से मिल जाएगा। बाकी जो मोटी-मोटी चीजें हैं यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट है वो चीजें मैं आपको यहाँ पर बता देती हूँ, ठीक है। तो ये आपको जो पिक्चर दिख रहा है यहाँ पर एक आ, सबसे पहले आप अगर देखें यहाँ पर तो क्या चीज दी हुई है। सबसे पहले अगर आप यहाँ पर देखें तो ये माउथ से आप क्या-क्या चीजें एंटर करते हैं, च्यूइंग एंड सॉलोइंग, मतलब चीजों को आप निगलते हैं और चबाते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, केमिकल डाइजेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स, ठीक है, ये रहा फर्स्ट पार्ट। उसके बाद में अगर आप देखें मैकेनिकल डाइजेशन में यहाँ पर क्या-क्या हो रहा है, तो यहाँ पर मिक्सिंग एंड प्रोपल्जन, ठीक है, chemical digestion of proteins, proteins का केमिकल डाइजेशन होता है, absorption of lipid soluble substances such as aspirin, ठीक है, तो यहाँ पर अवशोषण हो जाता है लिपिड सॉल्युबल सब्सटेंसेस का। ये लीवर, गॉल ब्लैडर और पैनक्रियाज, ये सारी चीजें आप यहाँ पर बना हुआ देख सकते हैं। बाकी थर्ड, ये यहाँ पर क्या होता है मैकेनिकल डाइजेशन, यहाँ पर क्या क्या चीजें होती हैं, mixing and propulsion primarily by segmentation. और क्या है, chemical digestion of carbohydrates, lipids, proteins and nucleic acids, ठीक। फिर इसके बाद absorption of peptides, amino amino acids, glucose, fructose, lipids, water, minerals and vitamins. तो विटामिन इन सब चीजों को यहाँ पर एब्जॉर्ब कर लिया जाता है, आप देख रहे हो रेड मार्क मैंने लगाया, ठीक है। अब बाकी यहाँ पर क्या देखना है, नेक्स्ट पार्ट जो है मैकेनिकल डाइजेशन, यहाँ पर क्या क्या हो रहा है, segmentation, mixing, mass movement for propulsion.
ठीक है, यहाँ पर किसी भी प्रकार का डाइजेशन नहीं हो रहा है एक्सेप्ट बाय बैक्टीरिया, सिर्फ बैक्टीरिया के बाय जो हो रहा है सिर्फ उतना चीजें हो रही हैं। Absorption of ions, water, minerals, vitamins and small organic molecules produced by bacteria. ठीक है, तो ये आप चीजें यहाँ पर देख सकते हैं। बढ़ेंगे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का उसकी ओर, एक बार ध्यान से आप देख लें इस चित्र को। Cooked rice can be preserved for a longer time in a refrigerator because पके हुए चावल रेफ्रिजरेटर में अपेक्षाकृत लंबे समय तक परिरक्षित किए जा सकते हैं क्योंकि, and there are again four options. पहला, microbes become inactive at low temperature, कम तापमान पर रोगाणु निष्क्रिय होते जा, हो जाते हैं। Second, microbes are destroyed and killed at low temperature, रोगाणु कम तापमान पर नष्ट हो जाते हैं। Third, moisture content in the food is reduced at low temperature, कम तापमान पर भोजन, भोजन का नमी तत्व घट जाता है। फोर्थ क्या है, refrigerators contain certain chemicals which kill the microbes, refrigerator में कुछ ऐसे रसायन होते हैं जो रोगाणुओं को नष्ट कर देते हैं। सही ऑप्शन कौन सा होगा, जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर करके बताएं। सभी लोग आंसर करके बताएं। सही जवाब यहाँ पर होगा पहला, microbes become inactive at low temperature, कम तापमान में रोगाणु निष्क्रिय हो जाते हैं, वो नष्ट नहीं होते हैं। ठीक है, नष्ट नहीं होंगे, वो एक तरीके से निष्क्रिय हो जाएँगे। जैसे कि आपने आ, कोई भी चीज को फ्रिज में रख दिया तो वो ज्यादा समय तक चलेगी, उसमें रोगाणु उस समय निष्क्रिय हो जाएँगे। अगर आप बाहर निकाल के रख दोगे तो अगर वो खत्म हो गए होते तो फिर से उसमें मतलब खराब नहीं होता ना, लेकिन अगर आप बाहर रखोगे तो वो देन अगेन टेम्परेचर पाके एक्टिव हो जाते हैं। आपको पता होगा कि जो चीज गर्म मतलब गर्म करके परिरक्षित की जा सकती है, बट एक लिमिटेड टाइम तक उसको भी आप परिरक्षित कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जैसे कि आप डेड बॉडी को भी देखते होंगे, उसको भी क्यों रख दिया जाता है लो टेम्परेचर पर, जिससे उसमें सड़न या फिर बदबू ना पैदा हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, A lemon sinks in normal water but floats in salty water because the density of नींबू साधारण पानी में डूब जाता है लेकिन नमकीन पानी में तैरता रहता है, क्यों? पहला ऑप्शन है salt water is more than normal water, दूसरा normal water is more than salt water, मतलब यहाँ डेंसिटी की बात हो रही है। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, lemon increases, density of lemon increases in salt water. Fourth है density of lemon decreases in salt water. Hindi में देख लीजिए, नींबू का घनत्व नमकीन पानी में अधिक होता है, या फिर डी ऑप्शन है नींबू का घनत्व नमकीन पानी में कम हो जाता है। तो ये चार ऑप्शन है, सही आंसर जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर करके बताएं। सही जवाब यहाँ पर है salt water is more than normal water. नमकीन पानी का घनत्व साधारण पानी के घनत्व से अधिक होता है। ठीक है, ये पिक्चर देखिए यहाँ पर। अब कैसे ये चीज है, एक बीकर है जिसमें वाटर मॉलिक्यूल्स से वाटर हम लोगों ने भरा हुआ है। वाटर मॉलिक्यूल्स जैसे कि यहाँ पर हैं इस तरीके से। अब दूसरा बीकर है एक, उसमें हमने नमक डाल दिया, सॉल्ट डाल दिया, तो जो वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं उनके बीच का स्थान ये सॉल्ट के जो मॉलिक्यूल्स हैं ये घेर लेंगे, तो एक सॉल्यूबल होता है ना वाटर में सॉल्ट, इस वजह से। तो फिर जो घनत्व है, डेंसिटी है, जो एरिया खाली था वो भर गया, तो घनत्व क्या हो गया, ज्यादा हो गया। तो नमकीन पानी में जो है तैरता रहता है नींबू और साधारण पानी में डूब जाता है। ठीक है, सही जवाब क्या था, पहला वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Malaria can be detected by testing the blood for the presence of, रक्त की जांच द्वारा किसकी उपस्थिति से मलेरिया की पहचान होती है? पहला ऑप्शन है ruptured liver cells in blood, रक्त में क्षतिग्रस्त यकृत कोशिकाएं। दूसरा है larvae of mosquito in blood, रक्त में मच्छर के लार्वे। तीसरा है eggs of mosquito in red blood cells, लाल रक्त कोशिकाओं में मच्छर के अंडे। और चौथा है plasmodium in red blood cells, लाल रक्त कोशिकाओं में मलेरिया परजीवी। तो सही जवाब यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, बताइए आप लोग कमेंट्स में आंसर करके जल्दी से सभी लोग बताएं। सही जवाब है plasmodium in red blood cells, लाल रक्त कोशिकाओं में मलेरिया परजीवी। ठीक है, एक पिक्चर देखिए इसके रिगार्डिंग, जैसे कि आपका जो लेफ्ट एक इमेज बनी हुई है, यहाँ पर आप देख सकते हो कि प्लाज्मोडियम कुछ इस तरीके का है। जब आप ब्लड रेड ब्लड सेल्स हैं उनका आप एक तरीके से जब ब्लड को निकाला जाएगा तो रेड ब्लड सेल्स के बीच में इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा प्लाज्मोडियम। तो इससे पता चल जाएगा कि जिस व्यक्ति ने अपना टेस्ट करवाया है, अपना ब्लड सैंपल दिया है, उसके अंदर मलेरिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A shooting star is a, टूटता तारा या फिर उल्का जिसे कहते हैं वो है। पहला ऑप्शन है shining object with which moves with a constant speed in the atmosphere, एक चमकता पिंड जो वायुमंडल में एक समान गति से चलता है। Second, star with a tail at the end, एक तारा जिसके सिरे पर पूंछ होती है। तीसरा, meteoroid which catches fire as it enters the earth's atmosphere. उल्काभ जो पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते ही आग पकड़ लेता है। चौथा, star which moves with a constant speed, एक समान गति से चलने वाला तारा। कमेंट बॉक्स में आंसर करें, सही आंसर क्या होगा यहाँ पर, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताएं। सही जवाब है third, meteoroid which catches fire as it enters the earth's atmosphere. उल्काभ जो पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते ही आग पकड़ लेता है। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए आप, जो मेट्रॉइड्स होते हैं ये बहुत तेज स्पीड से आते रहते हैं। जैसे ही वो पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते हैं, जैसे ही अर्थ के एटमॉस्फेयर में एंटर करते हैं, वो उनमें वायु के संपर्क में आते हैं। एयर के जब संपर्क में आएंगे तो एक तरीके का घर्षण उत्पन्न होगा, क्योंकि उनकी स्पीड भी इतनी ज्यादा तेज थी। एक घर्षण उत्पन्न होने से क्या होगा कि तुरंत ही उनमें आग लग जाती है, जो कि हम लोगों को जब हम लोग दूर से देखते हैं तब वो किस तरीके का दिखाया, दिखाई देता है कि एक तारा टूट गया है, जबकि एक्चुअल में होता क्या है, फ्रिक्शन के कारण एटमॉस्फेयर में वायु से, एयर के फ्रिक्शन के कारण आग लग जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। Durga lives in a village and cooks food on a chulha, that is earthen stove, using wood और cow dung cakes as fuel. She has been suffering from severe cough for the last 3 months. This may be due to the. Durga एक गांव में रहती है और लकड़ी या गोबर के उपले का ईंधन इस्तेमाल करते हुए चूल्हे पर खाना पकाती है। पिछले 3 महीनों से उसे तेज खांसी आ रही है। इसका कारण हो सकता है, क्या हो सकता है? चार ऑप्शंस दिए हैं। पहला है carbon monoxide produced by burning fuel which may have been deposited in her respiratory tract. ईंधन के जलने से उत्पादित कार्बन मोनोऑक्साइड जाकर उसके श्वसन नली में जमा हो गई होगी। Second option, soot produced by burning the fuels which may have been deposited in her respiratory tract. जलते हुए ईंधन से उत्पादन, उत्पादित काला धुआं उसके श्वसन नली में जमा हो गया होगा। तीसरा है smoke produced by burning fuels which may have caused her allergy. जलते हुए ईंधन के धुएं से उसे एलर्जी हो गई होगी। चौथा, old age and pollution inside and outside her hut. उसकी झोपड़े के अंदर और बाहर प्रदूषण तथा उसकी वृद्धावस्था। कौन सा जवाब यहाँ पर सही होगा? कमेंट बॉक्स में जल्दी से आंसर करके बताएं। सही जवाब क्या होगा? Soot produced by burning the fuels which may have been deposited in her respiratory tract. जलते हुए ईंधन से उत्पादित काला धुआं उसके श्वसन नली में जमा हो गया होगा। अब यहाँ पर कुछ ऑप्शंस में कंफ्यूजन था जिसको क्लियर करेंगे। कंबशन से क्या कार्बन मोनोडाइऑक्साइड निकलती है जो कि एक ब्लैक पाउडर के फॉर्म में होती है, आप लोगों को पता होगा।
तो देखते हैं यहाँ पर कुछ पॉइंट्स हैं। Durga has been suffering from severe cold, this may be due to the burning of fuels. ठीक है, दूसरा है because the burning fuel has been deposited in her lungs it will be very irritating in her throat. तो जो उसके रेस्पिरेटरी लंग्स में, रेस्पिरेटरी सिस्टम में जो जमा हो गया होगा, ठीक है, वो काफी इरिटेशन कर रहा होगा उसके थ्रोट में, क्योंकि वो आपको पता है एक पाउडरी फॉर्म में होता है, जो कि मैंने आपको बताया। तो वो एक पाउडर टाइप का जब आपके थ्रोट में जमा हो जाता है तो वो काफी इरिटेट करता है। This irritation leads to severe cold, इससे बहुत ज्यादा खांसी आने लगी। और उसके बाद क्या हो सकता है, वहाँ पर burning fuels produce a black powder substance, it is called soot. ये जो फ्यूल्स को जब हम लोग जलाते हैं तो जो एक धुआँ निकलता है ब्लैक कलर का, वो जाकर अगर एक जगह जमा हो जाता है तो वो एक पाउडर फॉर्म में होगा, ठीक है, तो इसको सूट बोलते हैं। It consists of chemicals, acids and dust. It can cause serious health problems including respiratory problems and cancer etcetera. तो केमिकल्स, एसिड्स, इन सबको वो कंसिस्ट करता है और कैंसर जैसी भयंकर बीमारी भी बना सकता है। अब जैसे आपने इस तरीके से कार्बन मोनोऑक्साइड को इनहेल किया, अब ये जा रहा है आपके ब्लड स्ट्रीम में, जाकर लंग्स में जमा हो जा रहा है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में जाकर बैठ जा रहा है, ठीक है। अब जैसे कि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, carbon monoxide leaves the blood and enters the tissues. Tissues में एक तरीके से ब्लड में ये एंटर कर जाता है टिश्यूज में, और इसके बाद में आपके भयंकर बीमारी के रूप में ये बाहर आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A man with blood group O marries a woman with blood group A. The chance of the first child having blood group O is. एक पुरुष जिसका रक्त O, एक तो ए रक्त समूह वाली स्त्री से शादी करता है, उसके पहले बच्चे के रक्त समूह ए होने की संभावना है। क्या संभावना है? चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला 50%, दूसरा 100%, तीसरा है 25% और चौथा है 75%। सही जवाब को जल्दी से कमेंट में आंसर करके बताएँ, क्या सही जवाब होगा यहाँ पर? सही जवाब होगा 50%। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए क्या है, a man has blood group O and women has A. Women की स्पेलिंग uh, यहाँ पर थोड़ा गड़बड़ है यहाँ पर। चलिए देखिए, a percentage of the chance of first child to have O blood group is 50%। किस तरीके से ये हुआ? क्योंकि मदर हैज Heterozygote AO and father has homozygote AO, then there is OO, then there is 50% of the child to have O group. अब यहाँ पर आप देख सकते हो ए ओ और ए ओ ओ जो मैन का है, विमेन का है, इन दोनों को अगर हम देखें एक तरीके से तो ये किस तरीके से रिजल्ट में आएगा। ए को जब हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं ओ के साथ में तो ए ओ आ गया, ठीक है, ठीक है। और फिर उसके बाद में जब हम लोग ए को दूसरे ओ से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तब ए ओ आ गया, दो ए ओ हो गए। अब सेकंड क्या बचा, ओ। जब ओ को ओ के साथ किया तो ओ ओ और ओ ओ, तो इस तरीके से चार में से दो क्या हो गए, ओ ओ। तो जब चार में से दो हुए तो फिफ्टी परसेंट संभावना हो गई इस चीज की, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। The difference between boiling and evaporation is that. क्वथन यानी कि उबालना कहते हैं क्वथन को, और वाष्पीकरण में क्या अंतर है। Boiling causes a change of state of water while evaporation doesn't. पहला ऑप्शन है क्वथन से जल की अवस्था बदल जाती है जबकि वाष्पीकरण में नहीं। Second, evaporation can take place at any temperature while boiling can not. वाष्पीकरण किसी भी तापमान पर हो सकता है जबकि क्वथन नहीं हो सकता। थर्ड क्या है, boiling causes reduction in volume of liquid while evaporation doesn't. क्वथन से द्रव का आयतन कम हो जाता है जबकि वाष्पीकरण में नहीं। Fourth, changing of boiling liquid into vapour can be seen but evaporation can not be seen. क्वथन में द्रव से वाष्प में परिवर्तन देखा जा सकता है जबकि वाष्पीकरण नहीं देखा जा सकता। सही आंसर बताएं जल्दी से कमेंट बॉक्स में। सही जवाब यहाँ पर क्या होगा? सही जवाब है evaporation can take place at any temperature while boiling can not. वाष्पीकरण किसी भी तापमान पर हो सकता है जबकि क्वथन नहीं। ठीक है, अब जैसे वाष्पीकरण है, आप रूम में भी एक ग्लास वाटर रख देते हो तो आप देखते हो कि हाँ वो कुछ टाइम के बाद या फिर कुछ आवर्स के बाद वो कम हो जाएगा, वाष्पीकृत हो जाएगा, एवेपोरेट हो जाएगा। जबकि अगर आप उबालोगे किसी चीज को, क्वथन करोगे तो वो हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पर ही हो पाएगा, उससे कम पे नहीं हो सकता। जब आप पानी को उबालोगे एक निश्चित टेम्परेचर, उसके लिए हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड चाहिए। अब चार ऑप्शंस को जरा डिटेल्स में देखते हैं। पहला जो ऑप्शन यहाँ पर आपको दिख रहा है, क्वथन से जल की अवस्था बदल जाती है जबकि वाष्पीकरण में नहीं बदलती। तो दोनों से जल की अवस्था जो है बदलती है, जबकि वाष्पीकरण में जल की अवस्था नहीं बदलती। क्यों नहीं बदलती भाई? वाष्पीकरण में भी वाष्प के फॉर्म में जा रहा है, वेपर्स के फॉर्म में, क्वथन में भी वेपर्स के फॉर्म में जा रहा है। सेकंड, वाष्पीकरण किसी भी तापमान पर हो सकता है जबकि क्वथन नहीं। हाँ, तो वाष्पीकरण किसी भी तापमान पर हो सकता है, क्वथन नहीं। सेकंड ऑप्शन सही हो गया इसीलिए। थर्ड ऑप्शन क्या है? क्वथन से द्रव का आयतन कम हो जाता है जबकि वाष्पीकरण में नहीं। तो दोनों में जब वाष्प के रूप में उड़ जाएगा तो द्रव का आयतन तो कम होगा ही दोनों फॉर्म में। फोर्थ क्या है? क्वथन में द्रव से वाष्प में परिवर्तन देखा जा सकता है जबकि वाष्प वाष्पीकरण में नहीं देखा जा सकता। तो ये ऑप्शन भी आपका गलत हो जाता है। सही ऑप्शन जो आपका है वो कौन सा हो जाएगा? सेकंड वाला। ठीक है, ये। अब यहाँ पर एवेपोरेशन और बॉइलिंग में एक और डिफरेंस आप देख सकते हो, वाष्पीकरण में और क्वथन में। देखो पहला क्या है? Vapour pressure is less than atmospheric pressure, bubbles can not form evaporation में। ठीक है, तो इसमें क्या है? बबल्स नहीं बनेंगे और वेपर का प्रेशर कम होगा एटमॉस्फेरिक प्रेशर से। ठीक है, तो यहाँ पर ये चीज हो जाती है और इसीलिए वाष्प ऊपर चली जाती है, वेपर प्रेशर होता है यहाँ पर कम, इसीलिए बबल्स फॉर्म नहीं हो पाते हैं। सेकंड वाले केस में क्या है? बॉइलिंग के केस में बबल्स फॉर्म होते हैं। जब आप कभी भी पानी को उबाल के देखो, ना उबाला हो तो उबाल के देखिएगा, इस तरीके से बबल्स फॉर्म हो जाते हैं। और देखो ये बबल्स ऊपर उठ के आ रहे हैं, bubbles can form and rise, मतलब बबल्स बनेंगे और जब आप पानी को देखोगे तो ऊपरी सतह पर, सबसे ऊपरी सतह पर आपको इस तरीके से उबलते हुए पानी दिखेगा। ठीक है, तो यानी कि बबल्स फॉर्म होते हैं और राइज हो जाते हैं। वेपर प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर होता है तभी बबल फॉर्म हो पाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a farmer wanted to separate the grains from the chaff, this can be achieved by the process called. चार ऑप्शंस हैं। एक किसान दानों को भूसे से अलग करना चाहता है, जिस प्रक्रिया से ये किया जा सकता है वो प्रक्रिया क्या कहलाती है? Threshing, winnowing, harvesting, hand picking. Threshing निष्पावन, फसल की कटाई या फिर हस्तचयन। कौन सा ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा? देखो यहाँ पे दो चीजें हैं, एक दाने को, दानों को भूसे से अलग करना चाहता है, दूसरी चीज होती है कि भूसे को दाने से अलग किया जाता है। तो जब भूसे को दाने से अलग किया जाता है तब दाने की संख्या ज्यादा होगी, और जब दाने को भूसे से अलग किया जाएगा, ठीक है, तब किसकी संख्या ज्यादा होगी? भूसे की ज्यादा होगी तब। सही जवाब क्या था? थ्रेशिंग। इस तरीके से। अब यहाँ पर देखो आप, भूसा ज्यादा है, ठीक है, तो दाने को भूसे से अलग किया जा रहा है, है ना। भूसा देखो कितना ज्यादा है और गेहूं मेनली वीट पे होता है, वीट के लिए मेनली होता है, ठीक है, थ्रेशिंग का प्रक्रिया। तो जब इसको ऐसे पटका जा रहा है, मेनली इसको बीट करके निकाला जाता है, तो आप देखो गेहूं की संख्या कितनी कम है और भूसे की संख्या है ज्यादा, इसलिए क्या कहते हैं, दाने को हम भूसे से अलग कर रहे हैं, ठीक, ये सारा वेस्ट मटेरियल है और ये सारा यहाँ पर निकल के आ जा रहा है। जब वो पटकेगा तो बालियों से गेहूं निकल कर नीचे गिर जाएंगे, ये सारे गेहूं यहाँ पर इकट्ठा हो जाता है। इसको थोड़ा सा डीपली बाकी सारी जो प्रोसेसेस हैं वो भी बता देंगे विनोइंग और थ्रेशिंग को, जिससे आप आगे ना भूलें। थ्रेशिंग क्या है? Point, pounding the sheaves against the wooden bars is perform to remove the grains from the stalks. अब देखो ये, अ, किसी लकड़ी या फिर किसी सतह पर पटक रहा था तब जाकर निकल रहा था। मशीन के द्वारा भी ये चीज की जा सकती है। अ थ्रेशिंग मशीन और a thresher is a piece of farm equipment that threshes grain. This is it removes seeds from the stalks and husks. It does so by beating the plant to make seeds fall out. ठीक है, मतलब कि बीटिंग की एक प्रक्रिया होती है जिससे, अ, फली से जो है दाने निकल कर आ जाते हैं। अब यहाँ पर देखिए डाल रहे हैं, ये भूसे के साथ गेहूं को डाल रहे हैं पूरी उसके साथ में, और यहाँ से वो कूड़ा जो है वो सब बाहर चला जा रहा है कट के, और जो, अ, वीट है वो यहाँ पर निकल कर आ जा रहा है। तो ये मशीन के द्वारा भी किया जा सकता है, इसे बोलते क्या है, थ्रेशिंग। अब विनोइंग क्या होता है? This, this is the method of separating the unpleasant husk from the food. It is achieved by pouring grains on a windy day from a height when the grains fall on the ground and the chaff is swept away. तो, अ, ये मतलब आपने देखा होगा जो पछोरने की प्रक्रिया होती है सूप में, उसमें भी क्या होता है, हस्क जो है जितना भी शैफ है, बेकार चीज है सामान, वो गेहूं से अलग कर दिया जाता है और गेहूं गेहूं बच जाता है। यही एक विंडी डे पे भी किया जा सकता है जब बहुत ज्यादा हवा चल रही हो।
अब जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो कि ये महिला जो, अ, विंडी डे पर खड़ी हुई है, यहाँ पर जो ज़्यादा हैवी है यानी कि ग्रेन, वो नीचे बैठ जाता है और बाकी चीज़ें उड़ जाती हैं। मशीन के द्वारा भी ये किया जाता है। ये देखिए मशीन है, यहाँ से गेहूं डाल रहे हैं, यहाँ पर कूड़ा था, ये दोनों जगह गेहूं निकल कर आ जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In rural areas cow dung is used to coat the floor and walls of huts too. ग्रामीण क्षेत्रों में गाय के गोबर से झोपड़ी की दीवारों और फर्श को लीपा जाता है। उन्हें make them smooth and clean, चिकना और साफ बनाने के लिए, make them rough to increase friction, खुरदरा बनाकर घर्षण बढ़ाने के लिए, give a natural colour to the floor, फर्श को प्राकृतिक रंग देने के लिए, या फिर कीप द इंसेक्ट्स अवे, कीटों को दूर रखने के लिए। तो यहाँ पर सही जवाब क्या होगा? अब देखिए इस क्वेश्चन का जवाब आपको कई जगह पर अलग-अलग मिलेगा, ठीक है, लेकिन हम, मैंने यहाँ पर काफ़ी रिसर्च करके, काफ़ी जगह से देख कर, छानबीन करके आंसर निकाला है। सही आंसर है चिकना और साफ करने के लिए। CTET में आपको मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर ही लगाने होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर है चिकना और साफ बनाने के लिए। अब जैसे ये कुछ लाइंस नीचे दी हुई हैं, बाकी पॉइंट्स भी हो सकते हैं। Cow dung is used to line the walls of rustic houses and as a cheap thermal insulator, मतलब थर्मल इंसुलेटर के रूप में भी ये यूज किया जाता है काउ डंग जो है। और दूसरी बात क्या है कि, अ, जो बहुत सारे विलेजर्स होते हैं in India, spray fresh cow dung mixed with water in front of houses to repel insects. मतलब इस चीज से मना नहीं किया जा रहा है कि इन कीटों को दूर रखने के लिए भी यूज किया जा रहा है, लेकिन, अ, उसको पानी में मिलाकर स्प्रे कर दिया जाता है घरों पर। वो तब मेन काम क्या है, चिकना और साफ बनाने के लिए। अब जैसे कोई त्योहार है, हाँ, होली दीपावली, तो आप क्या करोगे उस समय, तो कीटों को दूर रखने के लिए ये चीज नहीं करोगे, तब घर को चिकना और साफ बनाने के लिए यूज करोगे, क्योंकि जो डंग से बनाया जाता है घर वो काफी जल्दी खुरदुरा हो जाता है, तो बार-बार उसको बार-बार डंग इसलिए लगाया जाता है जिससे वो चिकना रहे और साफ लगे देखने में, ठीक है। तो मेन कारण इसका ये था, सेकेंडरी है इंसेक्ट्स के लिए और थर्मल इंसुलेटर के रूप में, ठीक है। इस टाइप का भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे। तो ये देखिए पिक्चर है, ये भी यहाँ पर काउ डंग से कुछ क्लीनलेस, क्लीननेस का कार्य कर रही हैं, कुछ इस तरीके के घर बन जाते हैं काउ डंग से चिकने। और ये एक विमेन और एक मैन दिख रहे हैं जो कि साउथ अफ्रीकन है। ये पिक्चर लगाने का पर्पस ये था कि सिर्फ विलेजर्स इंडिया में ही नहीं और भी कहीं किसी भी कंट्री के विलेजर्स हो काउ डंग का ही इस्तेमाल करते हैं अपने घरों को चिकना और साफ बनाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है। Meera and Divya are young girls. Meera likes to eat samosas, cutlets and bread. Divya on the other hand takes an iron deficient diet. Which of the following disorders are Meera and Divya likely to suffer from respectively? Meera और दिव्या छोटी लड़कियां हैं। मीरा समोसे, कटलेट और डबल रोटी खाना पसंद करती है, जबकि दिव्या ऐसा भोजन पसंद करती है जिसमें लौह तत्व की कमी है। मीरा और दिव्या को निम्नलिखित बीमारियों में से कौन, क्रमशः कौन सी बीमारी होंगी? मतलब आपको क्रम से बताना है कि मीरा को कौन सी होगी और दिव्या को कौन सी होगी। Option A anaemia and night blindness, anaemia और रतौंधी। Option B obesity and anaemia, मोटापा और anaemia. Option C obesity and scurvy, मोटापा और स्कर्वी, या फिर option D scurvy and anaemia, scurvy और एनीमिया। सही जवाब क्या होगा यहाँ पर? सही जवाब को कमेंट करके जल्दी से बताएं।
सही जवाब यहाँ पर होगा ओबेसिटी एंड अनीमिया, मोस्टली सही थे आंसर्स, मोटापा और अनीमिया। अब देखिए अनीमिया के, अनीमिया के बारे में कुछ यहाँ पर मैं बता रही हूँ। Anemia is a condition in which you lack enough healthy red blood cells to carry adequate oxygen to your body's tissues. Having anemia can make you feel tired and weak. यानी कि एनीमिया अगर आपको है तो आप काफ़ी टायर्ड, थका हुआ सा और काफ़ी कमज़ोर महसूस करेंगे। एनीमिया एक ऐसी अवस्था होती है जहाँ पर आपकी हेल्दी रेड ब्लड सेल्स जो होती हैं ये काफ़ी कम हो जाती हैं, ठीक है। तो <clears throat> ये जो ब्लड सेल्स हैं ये इनमें एडिक्वेट अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन आपकी बॉडी के टिश्यू तक पहुँचाने में बहुत ही कमी हो जाती है। तो मेनली कहते हैं हीमोग्लोबिन की कमी से एनीमिया हो जाता है। एनीमिया के बहुत सारे फॉर्म्स हैं, लेकिन यहाँ पे जो बात हो रही है वो हो रही है, अ, आयरन डिफिशियंसी की वजह से। सिम्टम्स देख सकते हैं आप, फैटिग, वीकनेस है, कमजोरी, ठीक है, और येलोइश स्किन आपकी हो सकती है, रेगुलर हार्ट, हार्ट बीट हो जाएगी, शॉर्टन ऑफ ब्रेथ, सांस लेने में कठिनाई हो जाएगी, डिजीनेस और, अ, लाइट, लाइट हेडनेस, ठीक है, और चेस्ट पेन हो सकता है आपको। ये सारी चीजें आपको यहाँ पर दी हुई हैं। कोल्ड हैंड एंड फीट ठंडे हो जाते हैं, हेडेक, सर में दर्द होता रहता है, ये सारे सिम्टम हैं। मेनली आपको क्या दिख रहा है, देखिए यहाँ पे पिक्चर में ऊपर नॉर्मल और अनीमिया वाले हाथ में कि उसमें जो रेड, अ, सेल्स हैं, ठीक है, लाल रक्त कणिकाएँ हैं, वो काफी कम है। ओबेसिटी के बारे में देख लीजिए, कॉमन सिम्टम्स अडल्ट्स में क्या होते हैं, स्नोरिंग यानी कि जो खर्राटे लेते हैं और, अ, जिनको सोने में समस्या होती है, नींद लेने में समस्या होती है, वो अडल्ट में ये प्रॉब्लम हो सकती है ओबेसिटी के कारण, ठीक है, सांस लेने में कठिनाई और स्किन प्रॉब्लम्स होंगी, जो कि अगर एक वयस्क इंसान है तो, ठीक है, पसीना ज्यादा आएगा आपको दिख रहा है यहाँ पे साइड में। और common symptoms in children and adolescence यानी किशोरावस्था में और बच्चों में क्या-क्या चीजें होंगी। देखो छोटा बच्चा बना हुआ है, इसके, इसको स्लीपिंग में, सोने में प्रॉब्लम होगी, बाकी शॉर्टन ऑफ ब्रेथ, ब्रेथ में प्रॉब्लम होगी और फिजिकल एक्टिविटी करने में, मतलब जल्दी से उसकी सांस फूलने लगती है। और स्ट्रेच मार्क्स देखिए इस तरीके के होते हैं जगह जगह बॉडी पे। और गले में देखिए आप क्या देख रहे हैं, थोड़ा सा बहुत डार्क एरिया होता है, वेलवेट स्किन अराउंड नेक और अदर एरियाज। बाकी symptom in morbid obesity of morbid sorry obesity, तो ये कुछ आपका बॉडी मास इंडेक्स पे भी बेस्ड रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, विटामिन आर सब्सटेंसेस, विटामिन ऐसे पदार्थ हैं जो, चार ऑप्शंस हैं। पहला, required as medicine to make us healthy, स्वस्थ रहने के लिए दवाई के रूप में लिए जाते हैं। दूसरा, that build muscles to keep us strong, पेशियों का विकास करके हमें ताकतवर बनाते हैं।
तीसरा, required in small quantities to prevent deficiency diseases, हीनता जन्य रोगों के बचाव के लिए थोड़ी मात्रा में आवश्यक है। फोर्थ है that increases our metabolic rate leading to loss of weight, हमारी उपापचय दर बढ़ा देते हैं। सही जवाब क्या था? Third option, required in small quantities to prevent deficiency diseases, हीनता जन्य रोगों से बचाव के लिए थोड़ी मात्रा में आवश्यक है। तो ये जवाब यहाँ पर सही था, ठीक है। तो यहाँ पर हर एक चीज जो विटामिन है, मिनरल्स हैं, प्रोटीन है और कार्बोहाइड्रेट्स हैं, ये एक संतुलित मात्रा में लेना चाहिए, एक बैलेंस्ड डाइट होनी चाहिए। ये नहीं आपकी विटामिन की मात्रा जितनी होनी चाहिए उससे ज्यादा है, प्रोटीन की बहुत ज्यादा है, कार्बोहाइड्रेट्स आप बहुत कम ले रहे हो, मिनरल्स की मात्रा बहुत ही कम है, तो ये सारी चीजें नुकसान करती हैं। एक बैलेंस्ड वे में आपको सारी चीजें लेनी चाहिए। अब ये नहीं है कि आप विटामिन बहुत ही ज्यादा मात्रा में लेने लगो, तो इसीलिए ये ऑप्शन सही था, हीनता जन्य रोगों के लिए कम मात्रा में जरूरी है। बाकी ये देखिए विटामिन के प्रकार कौन कौन से हैं, A B C D E K, ठीक है। तो ये, अ, एक मैं वीडियो बनाऊंगी विटामिन के ऊपर, जिनमें मेरे ही इस चैनल पर रहेगा, जिसमें आपको ये सब पता चलेगा कि कितने प्रकार के विटामिन हैं, किनसे कौन सा रोग होता है, किस कमी में क्या चीज़ खानी चाहिए। और दूसरी बात, फैट में, अ, सॉल्युबल कौन से हैं, यानी कि वसा में घुलनशील कौन से हैं, और जल में घुलनशील कौन से हैं, यानी कि वाटर में कौन से सॉल्युबल विटामिन हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं आपके लिए एक वीडियो बना दूंगी इस चैनल पर, बस आप इस चैनल से जुड़े रहिएगा, ठीक है। तो विटामिन बी देखिए कई प्रकार का होता है, B one, B two, B five, six, nine और ट्वेल्व, ठीक है। Vitamin A, B nine, B twelve, C, D, E और के से रिलेटेड यहाँ पर कुछ चीजें आपकी दी, दी हुई हैं, आप चाहो तो इसमें पढ़ सकते हो थोड़ा बहुत, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Chipko movement was strengthened under the leadership of, किसके नेतृत्व में चिपको आंदोलन को बल मिला, स्ट्रेंथ किसकी लीडरशिप में मिली? फर्स्ट है अमृता देवी बिश्नोई, सेकंड मेधा पाटकर, थर्ड ए के बैनर्जी, फोर्थ है सुंदरलाल बहुगुणा। तो बहुत ही आसान सा सवाल है, सभी को पता होगा, जल्दी से कमेंट्स में भी बता दें। इसके बाद में जो मैं अभी आपको चिपको मूवमेंट के बारे में काफी इंपॉर्टेंट चीजें बताऊंगी, तो चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर दें। सही जवाब सभी को पता था, सुंदरलाल बहुगुणा।
ठीक है, फीमेल एक्टिविस्ट ज़्यादा थी इस, जो भी आपका मूवमेंट था उसमें। ठीक है, इसके बारे में कुछ चीज़ें मैं बताऊंगी इस मूवमेंट के बारे में। देखिए, द चिपको मूवमेंट या फिर इसे कहते हैं चिपको आंदोलन was a forest conservation movement in India, यानी कि भारत में एक वन संरक्षण आंदोलन था, यानी कि इसमें वृक्षों को संरक्षित किया जाना था, बचाना था। It began in 1970s in Uttarakhand, then a part of Uttar Pradesh. शुरू कहाँ से हुआ था? उत्तराखंड में। कब से शुरू हुआ था? अप्रैल 1973। ठीक है, और उसके बाद में उत्तर प्रदेश के एक पार्ट में भी ये शुरू हो गया था। उत्तर प्रदेश के Mandal village in the upper Alaknanda valley, Alaknanda valley में मंडल विलेज में। ठीक है, अब द चिपको आंदोलन या Chipko movement is a movement that practice methods of satyagraha where both male and female activists from Uttarakhand played vital roles. मतलब कि जो मेल और फीमेल एक्टिविस्ट थे उन्होंने दोनों ने इंपॉर्टेंट रोल्स प्ले किए थे, लेकिन ज्यादा संख्या किनकी थी? तो फीमेल एक्टिविस्ट की थी। उनमें से मेन मेन नाम कुछ दिए गए हैं, गौरा देवी, सुरक्षा देवी, सुदेशा देवी, बचनी देवी, चांदी चंडी प्रसाद भट्ट और विरुष्का देवी। ठीक है, ये सारे मेन एक्टिविस्ट थे, इनके अलावा भी कई सारे और थे। अब आपने एक नाम अभी ऑप्शंस में सुना है, अमृता बिश्नोई। तो वो अमृता बिश्नोई भी 1793 में जो फॉरेस्ट कंजर्वेशन मूवमेंट हुआ था उसमें उन्होंने और उनकी तीन बेटियों ने अपनी जान दे दी थी। ऑप्शन में आपने देखा होगा अमृता बिश्नोई का नाम, उनके बारे में मैं यहाँ पर आपको बता रही हूँ, तो पूछ सकता है घुमा फिरा के ये भी। नेक्स्ट ये क्वेश्चन आप देखिए, who is the leader of Chipko movement? तो सुंदरलाल बहुगुणा। और ये इन जो आइडिया मिला था, the idea of Chipko movement was of his wife and the action was taken by him. Idea किसका था? उनकी वाइफ का, और जो भी कार्य किए उस पर एक्शन लिए इन्होंने लिए। स्लोगन क्या था चिपको मूवमेंट का, कोई बता सकता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्लोगन ऑफ चिपको मूवमेंट कितने लोगों को पता है? कमेंट करके आंसर बताएं जल्दी से। इकोलॉजी इज परमानेंट इकोनॉमी, ठीक है, ये था slogan, ecology is permanent economy. One of the biggest, biggest names associated with Chipko movement is Sundarlal Bahuguna, और uh, his notable con- contributions to that cause and to environmentalism, environmentalism in general was his creation of the slogan. ठीक है, ecology is permanent economy. Who is the first women to host Chipko movement? पता है किसी को? पहली महिला चिपको मूवमेंट को होस्ट करने वाली, ये वाइफ नहीं है उनकी, उनका नाम था गौरा देवी, ठीक है। Gaura Devi was an Indian Chipko activist in the Himalayas, इन्होंने होस्ट किया था। नेक्स्ट देखते हैं क्या है। When did Chipko movement start? Start कब हुआ था एक्चुअल में? अगर 1970s में स्टार्ट हुआ था, एक्चुअल डेट देखो तो अप्रैल 1973, मैं बता ही चुकी हूँ आपको ये। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Reena separated the garbage from the house into two piles at slow shown below. रानी, रीना अपने घर का कूड़ा नीचे दर्शाए गए तरीके से दो ढेरियों कौशलों को पैना करने के लिए, अ, में अलग करती है, ठीक है, दो तरीके से अलग करती है, मेनली ये यहाँ पर, अ, मसला है। Reena has separated the garbage waste into two piles depending on the criteria. दो ढेरियों में कूड़े को निम्न आधार पर अलग किया। देख सकते हो, दो अलग देख लो, केले के छिलके, सब्जियों के छिलके, सूखी पत्तियाँ, और बाकी दूसरे में क्या है, बॉटल्स हैं, प्लास्टिक की चीजें हैं, ट्यूब्स हैं, ठीक है, प्लास्टिक टॉयज हैं। तो किस, किस तरीके किस आधार पर अलग किया है? पहला can be decomposed, can not be decomposed, अपघटित होने वाले या फिर अपघटित नहीं होने वाले। दूसरा can be recycled, can not be recycled, पुनः चक्रण जिनका किया जा सकता है, मतलब पुनः यूज में लाया जा सकता है और नहीं लाया जा सकता। Third household industrial waste. Fourth है हैव ओडोर या फिर आर ओडोरलेस, यानी दुर्गंध है या फिर दुर्गंध रहित है। कौन सा सही होगा ऑप्शन? सही जवाब है can be decomposed, can not be decompose, यानी कि अपघटित होने वाले और अपघटित नहीं होने वाले। तो ये हो गया, यानी कि जो सूखी पत्ती, केले के छिलके, सब्जियों के छिलके हैं, ये अपघटित हो सकते हैं, डिकम्पोज हो सकते हैं। बाकी जो प्लास्टिक की चीजें हैं, sauce bottles, toothpaste tubes, plastic toys, ये सारी चीजें, जैम की बॉटल्स, ये सारी चीजें डिकम्पोज नहीं हो सकती हैं, अपघटित नहीं हो सकती हैं। Next question, an egret bird is often seen on buffalo's back. This is because the egret, यानी कि भैंस की पीठ पर अक्सर बगुला यानी कि इग्रेट दिखाई देता है, इसलिए होता है ऐसा क्योंकि बगुला, पहला option loves to sing while sitting on the buffalo's back, भैंस की पीठ पर गाना गाना पसंद करता है। दूसरा rest after flying for a while, मतलब उड़ने के बाद थोड़ा सा आराम करने के लिए भैंस की पीठ पे बैठ जाता है। पहला था बैठकर गाना गाने के गाना गाना पसंद करता है। तीसरा क्या है, feeds on parasites on the buffalo's back, भैंस की पीठ पर परजीवी कीट खाता है। फोर्थ है feeds on insects present in the grass, घास में पाए जाने वाले कीट खाने के लिए भैंस की पीठ पर बैठ जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मतलब ये कई बार पूछा गया है सीटेट में। मैं सारे क्वेश्चन पेपर आपको यहाँ पर करवाऊंगी, बस आप बने रहिएगा। सही जवाब क्या होगा कमेंट में आंसर करके, कमेंट में आंसर करिए। सही जवाब है भैंस की पीठ पर परजीवी कीट खाता है। ठीक है, इस तरीके से भैंस की पीठ पर बैठ जाता है और पैरासाइट्स को खा लेता है। अब ये पैरासाइट्स क्या हैं, ये सारी चीज़ें क्या हैं और इनमें कौन सा रिलेशनशिप होता है, ये भी चीज़ मैं आपको बताऊंगी। देखिए, the egret is sitting on buffaloes, buffalo, on the buffalo to eat insects that are sticking to the buffalo's skin. भैंस की जो पीठ होती है, कई सारे हेयरी स्किन होती है, कई सारे उस पर बाल होते हैं, उसके बीच में जो इंसेक्ट चिपके रहते हैं बुफेलो की स्किन से, उनको निकालता है। ठीक है, egret they eat flies and, uh, other biting creatures that are pest, pests to cattle. It is a type of mutual relationship in which both, uh, the partners are benefited. देखिए, ये भी पूछा जाता है क्वेश्चन कि दोनों में किस प्रकार का संबंध है भैंस और बगुले में। तो एक म्यूचुअल रिलेशनशिप है जिसे कहते हैं सहजीवी। सहजीवी का मतलब क्या होता है, जिनमें दोनों पार्ट, पार्टनर्स बेनिफिटेड होते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, सहजीवी का संबंध इसका क्या मतलब है, तो जहां पर दोनों पार्टनर्स को लाभ होता हो। तो लाभ क्या हो रहा है यहाँ पर, जो, अ, भैंस है उसकी पीठ पर चिपके हुए हैं, ठीक है, सहजीवी मैं यहाँ पर लिख दे रही हूँ जिससे आपको पता चल जाए। भैंस की पीठ पर चिपके हुए हैं जो, अ, उसको नुकसान पहुंचाते हैं, उनको वो खा लेता है। तो उसका क्या हो रहा है, पेट भर रहा है, और उसके क्या है, बाइटिंग क्रीचर्स जो उसको काटते रहते हैं, वो सारी चीजें, चीजों को हटा दे रहा है ईग्रेट यानी कि बगुला। They both benefit each other as egret gets its food and buffalo gets rid of germs and insects. ठीक है, मतलब भैंस तो साफ सुथरी हो जाती है और ईग्रेट का भी खाना पीना सब हो जाता है भैंस की पीठ पर। पैरासाइट्स होते क्या हैं ये मैं आपको बता देती हूँ। पैरासाइट्स या फिर जो परजीवी हैं, ये, अ, these worms suck blood from the cattle and are called parasites. ये मतलब जो भी कैटल जिसके भी चिपक जाते हैं, भैंस के मान लो ये हैं पीठ पर, तो सारा ब्लड चूस जाते हैं, ब्लड को पीते हैं ये। ठीक है, जिस तरीके मच्छर ब्लड निकाल लेता है बॉडी से, उस तरीके से। तो यहीं पर सेशन आज एंड होगा। कुछ ये सोशल मीडिया साइट्स दी हुई हैं, इंस्टा एंड Telegram. Telegram पर ग्रुप बना हुआ है प्रगति पथ 247, 24/7, तो इसको आप ज़रूर से ज्वाइन कर लें। If you like the video please like, share and subscribe the channel. Thank you so much for watching.